Very good evening friends, welcome you all on the channel Share Bazaar dot com. तो बेसिकली गाइज आज मैं Paytm stock शेयर के बारे में बात करने वाला हूं। तो गाइज ये वीडियो उन लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है जिन लोगों ने पेटीएम के शेयर में इन्वेस्ट कर रखा है या फिर पेटीएम के शेयर में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं। तो दोस्तों हम सभी जानते हैं कि जब से पेटीएम का शेयर जो है मार्केट में लिस्ट हुआ है तब से कंटिन्यूअसली गिरावट होती जा रही है। आज के समय की मैं गाइस बात करूं तो इस शेयर में अप्रोक्सीमेटली सत्तर परसेंट की गिरावट देखी जा चुकी है। लेकिन वहीं पे गाइज मार्केट में अब जो है ऐसी खबरें आ रही हैं जिससे कि आप देखेंगे कि मार्केट में जो है इस शेयर को दोबारा से आपको रिकवरी देखने को मिल सकती है। तो जैसा कि गाइज मैं आपको बता दूं कि कौन-कौन सी ऐसी अपडेट आई हैं, तो उसके लिए आपको वीडियो को जो है गाइज पूरा देखना होगा, तभी आप जान पाएंगे कि इस स्टॉक में आपको कितनी रिकवरी देखने को मिल सकती है, कितने टाइम पीरियड पे, जिससे आप जो है गाइज एक अच्छे तरीके से अंदाजा लगा सकें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो के साथ में अपनी फर्स्ट अपडेट को लेकर। तो गाइज यहां पर मैं बात करूं तो जो सबसे बड़ा अपडेट निकल के आया है, एक समय पे गाइज यहां पर जो है सारी कंपनियां जो है इस स्टॉक में लगातार गिरावट आपको दिखा रही थी। कई सारी जो बड़े-बड़े एजेंसी थी वो लोग भी जो है काफी ज्यादा गिरावट देख रही थे, दिखा रही थी। यहीं पे अगर मैं आपको बात करूं तो गाइज इतनी गिरावट के बावजूद कई सारी म्यूचुअल फंड जो कंपनियां हैं गाइज वो स्टिल पेटीएम के साथ में जो है बनी हुई है। वो क्यों बनी हुई है गाइज उन सभी को पता है, क्योंकि गाइज हम सभी जानते हैं कि पेटीएम जो एक अच्छी कंपनी है और इसने काफी, अ, पिछले टाइम पे जो आपने देखा हो कितनी ज्यादा सर्विसेज दी हैं, एक इसका पेटीएम बैंक भी चलता है। लेकिन हाँ, हाल के टाइम पर जो अभी पेटीएम बैंक में ये लोग जो है पेटीएम नए कस्टमर नहीं जोड़ पा रहा है क्योंकि उस पर जो है एक अलग कार्रवाई चल रही है गाइज आईटी सेक्टर की तरफ से। तो गाइज जब वो कंप्लीट हो जाएगा तो वो उसमें भी आपको जो है, अ, जल्दी पेटीएम बैंक की तरफ से भी एक ऑफिशियल ने बोला था कि जितनी भी सर्विसेज हैं वो कंटिन्यू रहेंगी, जब भी उनका मामला ही सुलझ जाएगा तो वहां पर ये जो है नए कस्टमर्स भी जोड़ना शुरू कर देगा। ठीक है, तो गाइस यहाँ पर आप देख रहे हो कि कई सारी कंपनियां हैं जो अभी भी पेटीएम के साथ में जो है बनी हुई है म्यूचुअल फंड के जरिए इन्वेस्टर। तो गाइस ये कंपनी के लिए काफी पॉजिटिव न्यूज है। वहीं पे अगर मैं बात करूं गाइस यहाँ पर अगर आप उन लोगों में से हो जिसको स्टॉक में कहीं भी किसी भी तरीके की कोई दिक्कत होती है या फिर आपने कोई स्टॉक सोचा और आपने उसमें इन्वेस्ट नहीं कर पाए, आपको आइडिया था कि ये ऊपर जाएगा लेकिन आपने किसी कंफ्यूजन की वजह से नहीं किया। साथ ही गाइस अगर आपने किसी स्टॉक में ट्रेड लिया और आपको नहीं पता कि कब एग्जिट लेना है, कब एंट्री लेनी है, या आपने कम प्रॉफिट में बुक कर लिया, तो गाइस आप डायरेक्ट मेरे टेलीग्राम चैनल पर मुझसे हेल्प ले सकते हो। तो गाइस यहाँ पर मैं आपकी जितनी हो सकता है मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ, ठीक है। एंड साथ ही गाइस अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो गाइस आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं आपको इसी तरीके से कंटिन्यूसली रेगुलर अपडेट देता रहूँ, ठीक है गाइस।
तो यहाँ पर गाइज मैं आपको बता दूं कि पेटीएम का जो इतना बड़ा कंसर्न नहीं बताया है सिटी ने कि जो उसका प्राइस है गाइज वो इतना ज़्यादा गिर चुका है, तो वो एक बहुत बड़ा जो है, अ, इशू नहीं है गाइज। हम सभी को मालूम है कि जैसा कि इन्होंने बोला है कि जो, अ, वैल्यूएशन है अभी कंपनी का गाइज वो काफ़ी अच्छी है और काफ़ी अट्रैक्टिव भी है। वहीं पे अगर मैं बात करूँ इसके प्राइस की, जो अप्रोक्सीमेटली 70% का डाउन साइड देखा जा चुका है ऑलरेडी, तो गाइज यहाँ से जो रिकवरी देखी जा रही है वो काफ़ी अच्छी देखी जा रही है। अगर मैं इसमें टारगेट की बात करूं तो गाइज आपको जो 900 से 1000 रुपए के बीच में देखने को मिल सकता है। तो गाइज यहाँ पर मेरी तरफ से कोई भी बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है, ये सिर्फ मैं आपको एजुकेशन पर्पज और रिसर्च बेसिस पे बता रहा हूँ गाइज। तो आपका डिसीजन होगा जो भी आप लेते हो, बाइंग सेलिंग व्हाटएवर, ये आपका डिसीजन होगा, ठीक है। तो मेरी तरफ से किसी भी तरीके का कोई भी बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है। वहीं पर मैं बात करूंगा यहाँ पर पेटीएम के, अ, शेयर प्राइस जो अभी हम सभी को पता है कि कम पे चल रहा है, लेकिन वहीं पे कई सारे गाइज, अ, बड़े-बड़े इन्वेस्टर हैं जो कि इसमें कंटिन्यूसली स्टेक जो है बढ़ाए जाए। जैसे गाइज कना-, कनाडा पेंशन प्लान की मैं बात करूंगा, यहाँ पे कनाडा का एक, अ, कंपनी है जो कि इसमें कंटिन्यूसली बाइंग दिखा रहा है। इन्वेस्टमेंट बोर्ड क्यों दिखा रहा है गाइज? क्योंकि they know, uh, value of the company. Like हमने पेटीएम बहुत ज़्यादा यूज़ किया है guys, Google Pay, PhonePe and other UPI, Bhim पे, ये सब हमने अभी स्टार्ट करना यूज़ किया, लेकिन पेटीएम उससे पहले से हम लोग यूज कर रहे थे, राइट। एंड पेटीएम जो है सबसे पहले मार्केट में, इसका काफ़ी अच्छा मार्केट है, काफ़ी अच्छे, अ, कस्टमर्स भी हैं। तो गाइस आप देख रहे हो यहाँ पर इन्होंने अपने स्टेक को 3.49 से 7.72 तक कर लिया है। वहीं पे गाइस रिटेल इन्वेस्टर ने भी इसमें जो है काफ़ी ज़्यादा जो है अपना, अ, बढ़ाया है जो, अ, अपना शेयर, जैसे कि आप देख सकते हो 3.49 टू 7.72। और जो Canada pension plan investment board ने इसमें बढ़ाया है जो 1.57 टू 1.7 का कर दिया। तो आप देख रहे हो गाइस कि किस तरीके से लोग जो है इस स्टॉक में जो है कंटिन्यूअसली बाइंग करें। तो देखो गाइस क्या होता है कि मार्केट में हमको हमेशा वही चीज दिखाई जाती है जो कंपनी के फेवर में ना हो, लेकिन अगर आप अच्छी तरीके से चीजों को एनालाइज करोगे तो आप देखोगे कि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही होते हैं। हाँ, स्टॉक गिरा है, बेशक गिरा है गाइस, हम सभी को मालूम है क्यों गिरा है, क्योंकि इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए थे आईपीओ के टाइम से, इस वजह से। लेकिन कंपनी गाइस फंडामेंटली अच्छी है, ठीक है। साथ ही यहाँ पर मैं कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट की बात करूं तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर नेट सेल्स की अगर मैं बात करूं तो माइनस ट्वेल्व पॉइंट फोर से, ऑपरेटिंग प्रॉफिट गाइस आप देख सकते हो seventy eight point eight six percentage का यहाँ पर आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। नेट प्रॉफिट गाइस जो 69.08 का रहा है, ठीक है। वहीं पे गाइस पेटीएम विजय शंकर, अ, Shekhar Sharma points of reason behind falling stock. तो गाइस यहाँ पर जो विजय शेखर शर्मा है उन्होंने जो काफी ज्यादा रीजन बताए हैं किस वजह से पेटीएम का जो, एक तो गाइस हम सभी जानते हैं कि यहाँ पर जो सबसे बड़ा पेटीएम गिरने का जो रीजन था गाइस उस टाइम पे कोविड भी चल रहा था और यहाँ पे यूक्रेन और रशिया का वॉर भी था बाद में, तो गाइस वहां पर जो काफी ज्यादा मार्केट में वॉलेटिलिटी, केवल पेटीएम ही नहीं गाइस कई सारे स्टार्टअप्स थे जो कि शेयर गिरे थे। आप जोमेटो का एग्जाम्पल ले लीजिए गाइस, आप पॉलिसी बाजार का एग्जाम्पल ले लीजिए, आप कार ट्रेड का एग्जाम्पल ले ले लीजिए, जितने भी उस टाइम पे गाइस, अ, स्टॉक आए थे आप देखोगे कि वो आधे से ज्यादा प्राइस पे जो है पहुंच गए थे। लाइक तो वो ये सब मार्केट वॉलेटिलिटी की वजह से सबसे ज्यादा हुआ था गाइस। इन चीजों को भी आपको जो है काफी ज्यादा ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो गाइस आज की वीडियो में मैं पेटीएम के बारे में इतना ही डिस्कस करूंगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो और शेयर कर सकते हो। Thank you so much guys and have a good day.